तो आज हम बात करने वाले हैं डाइट ब्लांट के बारे में जिनका वेट 58 kg है और वो अपना fat loss करना चाह रहे हैं और 55 kg पे आना चाह रहे हैं तो यहां पर हम बात करने वाले हैं 1800 calories के बारे में क्योंकि आपके लिए fat loss बेस्ट होगी अगर आप पी 80 kg के body weight के हिसाब से हैं तो डाइट ब्लांट में अगर सबसे पहले बात कीजिए breakfast में breakfast में आपको लेने हैं 3 whole eggs यानी 3 boil लेने हैं सुबह breakfast में then आपको lunch में लेने हैं 1 bowl दाल किसी भी आप कोई भी दाल ले सकते हैं जो भी आपको पसंदो then आपको लेना है 200 gram boiled rice यहीं 200 gram आपको लेना है चावल यह जरूरी नहीं है कि आप brown rice लें आप simple white rice भी use कर सकते हैं then आप ले सकते हैं 200 gram chicken अगर आपको chicken नहीं पसंद है तो आप कर सकते हैं paneer 200 gram नेक्स्ट अगर snacks की बात किजिए यानि अगर बात किजिए तीन से चार वजे का टाइम में आपको क्या लेना है तो आप ले सकते हैं 1 cup of tea यानि एक cup आप चाह ले सकते हैं अगर आपको चाह नहीं पसंद दे तो coffee ले सकते हैं coffee अगर नहीं पसंद दे तो maximum आप जो है 3 bananas ले सकते हैं या banana आप नॉर्मली खा सकते हैं नहीं तो आप उसका सेख भी बना के पी सकते हैं नेक्स अकर बात कीजिए डीनर में तंडीर में आपको लेना है वाल दाल यानि फिर से वही एक कटोरी दाल लेना है कोई भी आप ताल ले सकते हैं जो भी आपको पसंद दो 200 ग्रैम आपको लिखना है white rice अगर आप brown rice यूज कर सकते हैं तो brown rice भी यूज कर लें 200 ग्रैम आप चिकन ले सकते हैं अगर आप चिकन नहीं लेना चाहते तो यहां भी आपके पास है option पनीर का पनीर आप ले सकते हैं 200 ग्रैम और आपको डिनर में लेना है यानि एक कटोली आपको दही लेना है तो यहां पर आपको हमने एक सिंपल सा डाइट प्लान आपको हमने बता दिया है जो कि वेट हमारे 55 kg बॉड़ी वेट के हिसाब से है अगर उनका वेट 58 है और वो अपना बॉड़ी वेट यानि फैट लॉस करना चाहरे तो 55 kg पर किस तर सकते हैं यह बहुत ज़्यादा कौशली भी नहीं होते हैं नॉर्मल आपको मंतली में मैक्सम बहुत ज़्यादा खर्च आएंगे तो आई होप यह डाइट प्लान आपको बहुत पसंद आए होगा अगर यह वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें और साथ के साथ अपने फैमिलीज और फ्रेंड्स को भी भी ज़ना ना भूलें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ तक तक के लिए गुडबाई एंड टेकिया है